रस्सी जल गई पर उसकी ऐंठन नहीं गई। सेम सटीक बैठती है ये कहावत ना कुछ लोगों के ऊपर जिनकी लाइव आज मैंने देखी। उनकी लाइव के बाद ये जब दूसरी जगह लाइव में गई और वहाँ पे गेस्ट बन के बैठी हुई थी बेशर्मों की तरह, बिल्कुल आज पहली बार मुझे इतनी ज़्यादा क्रोध लगी है। पिछले दिनों में जो भी कंट्रोवर्सी हुई ना, जब ये चुप थी, लोग बातें करते थे, तब मैं भी चुप थी, क्योंकि जब सामने वाला इंसान कुछ बोल नहीं रहा है ना, तो आपको देखना, देखने का वेट करना चाहिए कि ये इंसान जब सामने आता है तो ये बोलता क्या है। लेकिन जब ये इंसान सामने आ रहा है तो इतनी बेशर्मी से सामने आ रहा है कि लिटरली बिल्कुल इतना बुरा लग रहा है, इतना बुरा लग रहा है इस टाइम पे। और जैसे चीज़ें बोली जा रही हैं, मतलब जिनकी लाइव थी और जिन्होंने इन्हें गेस्ट बना के बुलाया था, उन्होंने एक लाइन कही जो मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आई और मुझे बिना सिर पैर की वो बात लगी कि तुम मनीषा को अपनी छोटी बहन मान के मनीषा को उसके मन, तुम्हारे मन में मनीषा के लिए जो भी है वो सबको माफ़ कर दो। मनीषा को माफ़ कर दो, मनीषा से नाक रगड़ के माफ़ी मांग लो बोलना चाहिए था। जी हाँ, मनीषा से नाक रगड़ के माफ़ी मांगो ऐसा बोलना चाहिए था। मनीषा को माफ़ करने की तो सिचुएशन इन दोनों लोगों की नहीं है, ये वो अधिकार ये दोनों रखते ही नहीं है। मनीषा ने कौन सी गलती करी है कि मनीषा को माफ़ कर दो? मनीषा को माफ़ कर दो ये बड़े रिक्वेस्टिंग मोड में बोला जा रहा था। और एक कमेंट जब आया था कि क्या तुमने गलती की है, इसको अपने मुंह से एक्सेप्ट करो, तो उसके लिए उसके लिए भी रिक्वेस्ट की जा रही थी कि क्या इस पे आप कुछ बोलना चाहेंगी। और मोहतरमा ने बिल्कुल सिरे से इनकार कर दिया कि नहीं नहीं, मैं बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है कि मैं जब भी कैमरा खोलूँ तो मैं सॉरी ही बोलूँ। अरे तो यही रीज़न है ना कि आपके काम करने पे पब्लिक को ऐतराज़ है। इफ़ेक्ट आपको सिर्फ और सिर्फ मनीषा के वीडियो बनाने से नहीं पड़ा है, इफ़ेक्ट आपको पड़ा है पब्लिक के कमेंट्स का, इफ़ेक्ट आपको पड़ा है पब्लिक के हेट का, इफ़ेक्ट आपको पड़ा है पब्लिक के अवॉइड करने का, इग्नोरेंस का। पब्लिक आपको इग्नोर कर रही है, पब्लिक आपको देखना नहीं चाह रही है और पब्लिक आपको तब तक नहीं देखना चाहेगी ना जब तक आप मनीषा से नहीं माफ़ी मांगोगे कि हाँ मनीषा मैंने तेरे साथ गलत किया, मुझे माफ़ कर दे। क्योंकि वो अकड़, वो ईगो, वो एटीट्यूड आपके अंदर अभी भी पब्लिक को दिख रही है कि आपको ये लग रहा है कि गलत तो मेरे साथ। आज पूरे दिन जो कम्युनिटी कम्युनिटी का खेल खेला गया, मनीषा के वीडियो बनाने के बाद एक कम्युनिटी आती है कि अरे अब तो बस करो, मेरा सब कुछ मुझसे ले तो लिया, जो मनीषा का है वो मनीषा का ही रहेगा, तो उसमें मनीषा ने किसी और का कुछ भी नहीं लिया है। मुझे तो ऐसा नहीं लगता। आप लोगों में से किसको ये लगता है कि क्या मनीषा ने अपनी पत्नी होने का अधिकार मांग के कुछ भी गलत किया है? अभी तो हाँ, हमें दिक्कत इस बात की ज़रूर थी कि मनीषा अपने अधिकार के लिए, अपने हक के लिए बोल नहीं रही थी। मनीषा को बोलने का पूरा पूरा अधिकार है, मनीषा को बोलने का पूरा पूरा हक है, मनीषा को बोलना चाहिए, मनीषा को अपने लड़ना चाहिए। लेकिन कहते हैं ना कि जब अपना ही सिक्का खोटा हो तो फिर इंसान क्या ही कर सकता है। तो सेम वही कंडीशन में मनीषा है। अब मनीषा ने उसके बाद एक कम्युनिटी लगाई कि लोग बोल रहे हैं कि जो मेरा है वो ले लिया, तो आ, मैंने किसी का भी कुछ भी नहीं लिया है। मैंने आ, जो भी उसके रिप्लाई में मनीषा ने कम्युनिटी डाली है, मेरा सब कुछ बर्बाद करने की कोशिश की गई, उसके बाद भी मुझे परेशान रखा गया, उसके बाद भी संपर्क रखे गए, तो उसके एवज में जो भी बिना प्रूफ के आप बात मत करो, बिना प्रूफ के आप ये मत करो, बिना प्रूफ के आप वो मत करो, कम्युनिटीज़ को लगातार डालना और डिलीट करना तो इन लोगों का गेम हो गया है। मनीषा ने भी शाम को एक ऐसी कम्युनिटी डाली कि मैं अभी थोड़ी ही देर में आऊँगी और एक नया सच लेके सामने आऊँगी, जिसमें मैं आप लोगों के साथ एक नया सच सामने रखूँगी। मेरे साथ ढंग से बात नहीं की जा रही है, मेरे माँ बाप के साथ तरीके से बात नहीं की जा रही है। एक इंसान कैसे इतना बदल सकता है कि वो किसी को पहचान ही नहीं रहा है। तो इसमें मनीषा कहाँ से गलत है कि आप बोल रही थी कि मनीषा से को माफ़ कर दो। मनीषा को माफ़ करने की औकात नहीं है इन दोनों लोगों की। शायद से जो भी इनके चमचे हों या जो भी इनके पक्षधर हों उनको ये बातें बुरी लगे, लेकिन मनीषा से को माफ़ करने की या मनीषा को कुछ भी कह पाने की, मनीषा का सामना कर पाने की औकात नहीं है, अगर इन्हें अपनी गलतियों का एहसास हो तो। लेकिन खैर जिसे अपनी गलतियों का कोई एहसास ही नहीं है वो तो फिर कुछ भी कर सकता है, कुछ भी कह सकता है, कुछ भी किसी भी तरीके से, जिस तरीके से ये लोग, जिस बेशर्मी के साथ ये लोग वीडियोस बना रहे हैं ना, पता नहीं भगवान ने इतनी हिम्मत कहाँ से दी है, इतनी शक्ति कहाँ से दी है। आप बोलते हो आपका काम करना बहुत ज़रूरी है, आपके पास अदर भी काम हो सकते हैं और कमाई के अदर रिसोर्सेज भी हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि इस टाइम पे भी जब यहाँ इतनी गंध मची हुई है, इस टाइम पे ही आप काम करके और रनिंग कर सकते हैं।
आपकी कुछ सेविंग्स होगी जो आपको इस टाइम पे आपको मदद कर सकती हैं। बाद में आप थोड़ा वेट करने के बाद भी आप चीज़ों को ला सकते थे, लेकिन किसी के जले पे पीहू। दूसरी तरफ ये ए, एक और चीज़ को कह रही हैं कि मैं इस मुद्दे को अपनी तरफ से ख़त्म कर रही हूँ, मैं इस मुद्दे को अपनी तरफ से ख़त्म कर रही हूँ। लेकिन अपनी तरफ से माफ़ी मांग के अगर पब्लिक, क्या आप कमेंट्स नहीं पढ़ते? आप क्या आप जो लाइव्स आप करते हैं उसमें जो आपके लाइव में जो कमेंट्स आते हैं उनको आप नहीं पढ़ते, या फिर जिस लाइव में आप गए थे उस लाइव के कमेंट्स आप नहीं पढ़ रहे थे कि आपको बार बार यही बोला जा रहा था मनीषा से माफ़ी मांगो, मनीषा से माफ़ी मांगो। तो मैं अपनी तरफ से ये चीज़ें ख़त्म कर रही हूँ, लेकिन माफ़ी मांगने वाली बात पे मैं अभी भी अड़ी हूँ कि मुझे माफ़ी नहीं मांगना है भाई। मैं जब कैमरा खोलूँ तब माफ़ी मांगूँ क्या? मैंने पब्लिक से माफ़ी मांग ली, वही बहुत। क्यों? क्योंकि पब्लिक से तो इनको अभी भी काम लेना है। पब्लिक इनकी वीडियोस वॉच नहीं करेगी तो इनकी वीडियोस पे रेवेन्यू कैसे जनरेट होगा, डॉलर कैसे छापेंगी ये? तो पब्लिक से तो अभी भी इनको काम लेना है, पब्लिक को अभी भी उल्लू बनाना है, तो पब्लिक से इन्होंने माफ़ी मांग लिया। लेकिन जिस बंदी से अब इनका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, पता है कि अगर मैं इसके थोड़े भी करीब जाऊंगी, आ, मतलब बंदी का जो बंदा है उसके थोड़े भी करीब जाऊंगी तो फिर मुझे हेट ही हेट मिलेगी और कुछ मिलने नहीं वाला। तो फिर उससे माफ़ी मांगने का क्या ही मतलब है? दूध में से निकाली हुई मक्खी की तरह फेंको इसको पैर से कुचल के। तो ऐसा नहीं है, पब्लिक आपको ना, ये पूरी पब्लिक है, पूरी ऑडियंस के इमोशन के साथ जो आपने खेला है, तो आपने ऑडियंस से तो माफ़ी मांग ली, लेकिन ऑडियंस की इमोशन जो है ना वो मनीषा के साथ भी जुड़ी हुई है। तो मनीषा से एक माफ़ी मांगना तो बनता ही है कि आपको मनीषा से माफ़ी मांगनी चाहिए। कौन कौन मेरी बात से अग्री करता है प्लीज़ लाइक करना वीडियो को। और चलिए फ्रेंड्स, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.